इधर कौशांबी में भाजपा के प्रबुद्ध सम्मेलन के दौरान प्रदेश के नागरिक उड्डयन मंत्री नंद गोपाल नंदी ने सरकार की योजनाओं का बखान किया। उन्होंने कहा कि पूर्व की प्रदेश सरकारों में गुंडों का राज था, लेकिन योगी सरकार में एनकाउंटर से गुंडा राज पर लगाम लगाई गई है। साथ ही उन्होंने कोरोना काल में किए गए कामों का भी जिक्र किया।
जब वो सरकार में रहती हैं तो उनका एक ही मकसद, और सरकार में आज नहीं है तो भी एक ही मकसद है। गांव का कोई बच्चा, बसपा का कोई छोटा सा कार्यकर्ता, उससे भी पूछोगे तो बहन जी चाहती है कि एक लाख रुपए वो चंदा दे दे। सौ करोड़ से लेकर के एक लाख रुपए तक और दस हज़ार रुपए तक भी चंदा लेने का और अपनी तिजोरी भरने का काम किया।
और अब बात समाजवादी पार्टी की। सपा की जनादेश यात्रा आज वाराणसी पहुंच रही है। पार्टी महासचिव इंद्रजीत सरोज के नेतृत्व में ये जनादेश यात्रा निकाली जा रही है। आज बरेली में सपा का पिछड़ा वर्ग सम्मेलन का दूसरा चरण है। पिछड़ा वर्ग के प्रदेश अध्यक्ष राजपाल कश्यप संबोधन करेंगे। प्रयागराज में समाजवादी पार्टी के व्यापार प्रकोष्ठ का सम्मेलन होने जा रहा है। तो जनादेश यात्रा जो समाजवादी पार्टी की तरफ से चल रही है, दूसरा चरण शुरू हो रहा है। आज वो वाराणसी पहुंच रही है। पिछड़ा वर्ग के प्रदेश अध्यक्ष भी इसमें शामिल होने जा रहे हैं। समाजवादी पार्टी के व्यापार प्रकोष्ठ का भी आज सम्मेलन होने जा रहा है।
और मिशन दो हज़ार बाईस को फतेह करने के लिए सपा पूरा जोर लगा रही है। इसके लिए कहीं सामाजिक न्याय यात्रा सम्मेलन तो कहीं जनादेश यात्रा निकाली जा रही है। और ये सपा के दो अलग अलग यात्राओं की तस्वीर हमने आपकी स्क्रीन पर रखी है। पहली तस्वीर पीलीभीत की है। वहां सपा पिछड़ा वर्ग प्रदेश अध्यक्ष राजपाल कश्यप सामाजिक न्याय यात्रा सम्मेलन में शामिल हुए। दूसरी तस्वीर जौनपुर की है। वहां समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव पूर्व मंत्री इंद्रजीत सरोज जनादेश यात्रा लेकर जौनपुर पहुंचे। यहां पर उन्होंने पार्टी कार्यकर्ताओं को चुनाव के लिए तैयार रहने को कहा।
उधर सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर ने मऊ से बाहुबली विधायक मुख्तार अंसारी को गरीबों का मसीहा कहा और कहा कि जो भी उनके मोर्चे में आएगा उनका स्वागत है। ओम प्रकाश राजभर ने कहा कि मुख्तार अंसारी को जनता भगवान मानती है और वो गरीबों के मसीहा है। राजभर ने यह भी कहा कि मुकदमा तो किसी के ऊपर भी लिखा जा सकता है, लेकिन उन्हें सजा नहीं मिली है।
देखिए, मेरी निगाह में जो Mayawati ने कहा है वो सच है। आप मेरे साथ चलिए एक दिन गाजीपुर में, गाजीपुर में लोग उनको भगवान मानते हैं। मऊ में चलिए, पांच बार से वो विधायक, वोट देती है जनता तब न चुना जाता है। अगर वो माफिया होता तो लोग वोट क्यों देते? पांच बार से एम एल ए है। इस नाते मुख्तार अंसारी गरीबों का मसीहा है।
तो जेल में भी तो बंद है वो।
वो तो ठीक है, मुकदमा तो किसी के ऊपर लिखा के जेल जा सकते हैं, सजा तो नहीं न मिली।
उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव की तैयारी में लगी अरविंद केजरीवाल की आम आदमी पार्टी ने यूपी की सौ सीटों के लिए पार्टी के प्रभारियों का ऐलान कर दिया है। आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद और उत्तर प्रदेश प्रभारी संजय सिंह ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इसमें उन्होंने यूपी की सौ विधानसभा सीटों के लिए पार्टी प्रभारियों के नामों का ऐलान किया। सबसे ज्यादा पैंतीस चेहरे पिछड़ा वर्ग से हैं, जबकि अनुसूचित जाति के सोलह और ब्राह्मण समाज के बीस लोगों को जगह मिली है।
मुस्लिम वर्ग से पांच लोगों को प्रभारी बनाया गया है। इसके अलावा चौबीस सीटों पर सामान्य या अन्य वर्ग के लोगों को आम आदमी पार्टी ने अपना प्रभारी बनाया है। ये
अपने सौ विधानसभा प्रभारियों की सूची जारी कर रही है और ये सौ विधानसभा प्रभारी हमारे संभावित प्रत्याशी और उम्मीदवार अपने अपने क्षेत्रों से होंगे। इस मंशा के साथ आम आदमी पार्टी ने इन सौ विधानसभा प्रभारियों का चयन किया है। इस सूची में सबसे ज्यादा प्रतिनिधित्व पिछड़े वर्ग के लोगों को पैंतीस कैंडिडेट आम आदमी पार्टी की ओर से पिछड़े वर्ग के कैंडिडेट्स को बनाया गया है।
इधर ओवैसी के बाद अब आम आदमी पार्टी का भी अयोध्या के नाम से परहेज दिख रहा है। आम आदमी पार्टी ने जो सूची जारी की है उसमें प्रत्याशियों की लिस्ट में जिले का नाम फैजाबाद लिख दिया। दो तस्वीरें आपकी स्क्रीन पर है। पहली तस्वीर में जो लिस्ट दिख रही है उसमें अयोध्या की जगह फैजाबाद दिख रहा है, तो दूसरी तस्वीर दो दिन पहले की है। अब मनीष सिसोदिया और संजय सिंह रामलला के दर्शन करने आए थे। तो कैंडिडेट्स की जो लिस्ट जारी की गई है आपकी तरफ से, वहां पर अयोध्या है अब जिले का नाम, लेकिन वहां फैजाबाद लिखा गया है।
और इधर कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने एक बार फिर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और भाजपा पर निशाना साधते हुए कहा कि आर एस एस में महिलाओं की शक्ति को दबाया जाता है। राहुल गांधी महिला कांग्रेस के स्थापना दिवस के मौके पर कांग्रेस की महिला कार्यकर्ताओं को संबोधित कर रहे थे। इसी दौरान उन्होंने भाजपा और आर एस एस पर हमला बोलते हुए कई बयान दिए। राहुल गांधी ने कहा कि भाजपा और आर एस एस हिंदू धर्म का इस्तेमाल करते हैं।
अभी गांधी जी की फोटो देखी आपने, गांधी के साथ आपको तीन चार महिलाएं दिखेंगी ही दिखेंगी, सही? मोहन भागवत के साथ आपने किसी महिला की फोटो देखी है? कभी देखी है?
हो ही नहीं सकता, क्योंकि उनका संगठन महिला शक्ति को दबाता है, क्रश करता है।
वहीं राहुल गांधी के इस बयान पर भाजपा ने पलटवार किया। भाजपा नेता नरेश अग्रवाल ने कहा कि राहुल गांधी को खुद हिंदू धर्म के बारे में कुछ नहीं पता, इसके बावजूद वो ऐसे बयान देते रहते हैं।
मैंने समझ पाता राहुल जी को लक्ष्मी जी, सरस्वती जी, दुर्गा माता, ये माता काहे के लिए मशहूर है ये भी पता होगा। राहुल गांधी तो अंग्रेजी स्कूलों में पढ़े हैं, उनको हिंदी के बारे में और देश के बारे में कोई बहुत ज्ञान नहीं है। जो पेड़ ना पहचान पाए कि जौ की बाली कौन सी और गेहूं की बाली कौन सी।
इधर यूपी में होने वाले विधानसभा चुनाव में एन डी ए की सहयोगी party Republican Party of India भी दम भर सकती है। गोरखपुर में पार्टी के अध्यक्ष और केंद्रीय राज्य मंत्री रामदास अठावले ने इसके संकेत दे दिए हैं। इसके लिए आर बी आई छब्बीस सितंबर से यूपी में जन जागृति और जनाधार बढ़ाने के लिए बहुजन कल्याण यात्रा की शुरुआत करने जा रही है। इसके लिए उन्होंने प्रदेश की दस से बारह सीटों पर कैंडिडेट्स उतारने की मांग की है।
अब जिस तरह हमने बोला कि भाई एक गांव पाँच सौ मकानों का है और वहाँ मतलब अस्सी परसेंट लोगों के पास ज़मीन होती है, अस्सी पचासी परसेंट, दस पंद्रह परसेंट लोगों के पास अगर ज़मीन नहीं है तो उनको पाँच एकड़ ज़मीन कैसी दे सकते हैं, इसका प्लान सरकार ने करना चाहिए। तो मैंने पहले भी बोला कि आ, सरकारी जो वेकेंट लैंड होती है वो भी दी जा सकती है।
लखनऊ से इस वक्त हमारे पास है योगी सरकार की किसानों को बड़ी राहत। पराली जलाने के संबंध में किसानों पर दर्ज केसेस वापस लिए जाएंगे। केस वापसी के लिए निर्देश जारी कर दिए गए हैं। ए सी एस गृह ने सभी जिलों के डी एम और एस एस पी साथ साथ एस पी को भी निर्देश जारी कर दिए हैं। पराली जलाने के मामले में जो एफ आई आर दर्ज हैं जिन लोगों पर, वो वापस ली जाएंगी, वो मुकदमे वापस लिए जाएंगे। सरकार की ओर से निर्देश जारी। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी होम की तरफ से तमाम जिलाधिकारियों को, पुलिस कप्तानों को बड़ी राहत, इसका वादा किया था मुख्यमंत्री ने जब किसानों से संवाद हो रहा था और ये वादा पूरा किया गया है।
अगली खबर बाराबंकी से। सीएम योगी आज दो सौ छियालीस परियोजनाओं के सौगात देंगे। दो सौ छियालीस परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास करेंगे सीएम। जैदपुर और बाराबंकी सदर विधानसभा क्षेत्र में ये जनसभा आज होगी और इस दौरान कुल दो सौ छियालीस परियोजनाओं की सौगात बाराबंकी को देंगे। तो आज बाराबंकी दौरा है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का। जैदपुर और बाराबंकी सदर विधानसभा क्षेत्र में जनसभा भी करेंगे सीएम। इन दिनों अलग अलग जिलों के दौरों पर हैं, तमाम विकास परियोजनाओं का शिलान्यास लोकार्पण कर रहे हैं और जनसभाएं भी कर रहे हैं। दो सौ छियालीस परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास आज करेंगे। बाराबंकी में, जैदपुर और बाराबंकी सदर में जनसभा भी मुख्यमंत्री की होने जा रही है। तो मुख्यमंत्री योगी के आज के दौरों में बाराबंकी में खास दो सौ छियालीस परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास और साथ ही दो जनसभाएं भी हैं।
और आइए अब आपको समझाते हैं कि आखिर मुख्यमंत्री योगी का बाराबंकी दौरा क्यों महत्वपूर्ण हो जाता है। दो हज़ार सत्रह के चुनाव में पूरे उत्तर प्रदेश में बीजेपी की लहर थी। दो हज़ार सत्रह में बाराबंकी सदर सीट पर बीजेपी हार गई। उपचुनाव में जैतपुर विधानसभा सीट पर समाजवादी पार्टी ने कब्जा कर लिया। दो हज़ार बाईस फतेह के लिए साठ सीटों पर बीजेपी खासा फोकस रखे हुए हैं और जिन साठ सीटों पर बीजेपी हारी है वहीं पर मुख्यमंत्री की जनसभाओं का कार्यक्रम रखा गया है। इधर यूपी में होने वाले विधानसभा चुनाव में एनडीए की सहयोगी party Republican Party of India भी दम भर सकती है। गोरखपुर में पार्टी के अध्यक्ष और केंद्रीय राज्य मंत्री रामदास अठावले ने इसके संकेत दे दिए हैं। इसके लिए आरपीआई छब्बीस सितंबर से यूपी में जन जागृति और जनाधार बढ़ाने के लिए बहुजन कल्याण यात्रा की शुरुआत करने जा रही है। इसके लिए उन्होंने प्रदेश की दस से बारह सीटों पर कैंडिडेट्स उतारने की मांग की है।
अब जिस तरह हमने बोला कि भाई एक गांव पाँच सौ मकानों का है और वहाँ मतलब अस्सी परसेंट लोगों के पास ज़मीन होती है, अस्सी पचासी परसेंट, दस पंद्रह परसेंट लोगों के पास अगर ज़मीन नहीं है तो उनको पाँच एकड़ ज़मीन कैसी दे सकते हैं, इसका प्लान सरकार ने करना चाहिए। तो मैंने पहले भी बोला कि आ, सरकारी जो वेकेंट लैंड होती है वो भी दी जा सकती है।
चलिए आगे बढ़ते हैं, आपको पूर्वांचल की खबरें सुपरफास्ट अंदाज में दिखाते हैं।
खबरों की शुरुआत करते हैं। फतेहपुर में लगातार बारिश के कारण जनजीवन अस्त व्यस्त। ग्रामीण इलाकों में कच्चे घर की दीवारें ढह गईं। चांदपुर थाने में कच्चे घर की दीवार गिरने से किशोर की मौत।
कौशांबी में बीजेपी के प्रबुद्ध वर्ग सम्मेलन में कैबिनेट मंत्री नंद गोपाल गुप्ता नंदी शामिल हुए। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री योगी ने हर गांव तक विकास की रोशनी पहुंचाई। साथ ही उन्होंने कहा कि बसपा और सपा की सरकार में जाति पहचान कर नौकरी दी जाती थी।
मैनपुरी के नवोदय विद्यालय में ग्यारहवीं क्लास की छात्रा के संदिग्ध मौत के मामले में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने यूपी पुलिस को जमकर फटकारा है। अदालत ने यूपी पुलिस के मुखिया डी जी पी मुकुल गोयल को कोर्ट में तलब किया और सही कार्रवाई न होने पर नाराजगी भी जताई।
प्रतापगढ़ में ए टी एस और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने इम्तियाज उर्फ कल्लू को गिरफ्तार किया है। उसके बाद इलाके में हड़कंप मच गया। इम्तियाज की पत्नी ने अपने पति को निर्दोष बताया और कहा कि वो किसी तरह अपने परिवार का पालन पोषण करता था।
बलिया में बारिश होने की वजह से एक मकान की कच्ची दीवार गिर गई। एक ही परिवार के तीन लोग इसमें दब गए। घटना में दीवार के नीचे दबकर जाने से एक बुजुर्ग महिला की भी मौत हो गई और दो लोग इसमें घायल हो गए।
आजमगढ़ में पांच दिन पहले हुए मर्डर में पुलिस ने खुलासा किया है। मुंबई से बहन के भाई ने हत्या के लिए हत्यारे भेजे थे। पुलिस ने जानकारी दी कि प्रेम प्रसंग में हत्या की वारदात को अंजाम दिया गया। सभी आरोपियों को सर्विलांस के जरिए पकड़ा गया।
सोनभद्र में सड़क चौड़ीकरण में लापरवाही का खामियाजा दो दोस्तों ने जान गंवाकर भुगता। बीच सड़क लगे बिजली के खंभे से बाइक सवार दो दोस्त टकरा गए। नए बने सड़क पर गड्ढे को बचाने के चक्कर में बाइक बिजली के खंभे से टकरा गई। फर्रुखाबाद पुलिस ने महिला की हत्या की गुत्थी को सुलझा लिया है। महिला के पति को गिरफ्तार कर लिया गया और पति का नशा करने का वो विरोध करती थी, जिसके बाद शख्स ने पत्नी की हत्या कर शव को पेड़ से लटका दिया।
कन्नौज में तेज रफ्तार बेकाबू वाहन गहरे खड्डे में जा गिरी। हादसे में दो लोगों की दर्दनाक मौत हो गई। घटना की सूचना मिलते ही मौके पर पुलिस पहुंची। पुलिस ने जे सी बी के सहारे दबे लोगों को बाहर निकाला। दोनों की मौके पर ही मौत हो चुकी थी।
कानपुर में मामूली विवाद में दबंगों ने पूरे परिवार की जमकर पिटाई कर दी। मारपीट में कई महिलाओं समेत चार लोग घायल हो गए। मारपीट का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है। पूरी घटना चौबेपुर थाना क्षेत्र की है।
उन्नाव में एक बार फिर डेंगू के मामले बढ़ रहे हैं। एक साथ तीस मरीजों की रिपोर्ट डेंगू पॉजिटिव आने से हड़कंप मचा हुआ है। हालांकि सभी की स्थिति सामान्य है और डेंगू वार्ड में सभी मरीजों का इलाज चल रहा है।
अमेठी में पारिवारिक विवाद में मां बेटे ने जहर खाकर आत्महत्या की कोशिश की। ग्रामीणों की सूचना के बाद मौके पर पहुंची पी आर वी ने ग्रामीणों की मदद से दोनों को अस्पताल पहुंचाया। प्राथमिक उपचार के बाद डॉक्टरों ने दोनों को जिला अस्पताल रेफर कर दिया है।
दिल्ली और उत्तर प्रदेश से आतंकियों की गिरफ्तारी के बाद अयोध्या का सुरक्षा घेरा बढ़ा दिया गया है, सख्त किया गया है। अयोध्या में सभी प्रवेश द्वारों पर सघन चेकिंग अभियान भी चलाया जा रहा है। साथ ही हर आने जाने वाले के ऊपर निगाह रखी जा रही है।